हेलो बच्चों, तो अभी हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन थ्री और four. Okay, question three and four, exercise 3.1 data handling. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। और उससे पहले इस जो चैनल को और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड को शेयर जरूर कीजिएगा तब कि सबको फायदा मिले। तो लेट्स स्टार्ट इट। तो ये आपके सामने क्वेश्चन है, आप देख सकते हो, find the mean of first five whole number. Mean तो आप समझ गए होंगे, ऊपर में मैंने दो बार करा लिया। अब क्वेश्चन उठता है फर्स्ट फाइव होल नंबर कौन सी है जिनकी हमें मीन निकालनी है। फर्स्ट फाइव होल नंबर है जीरो, वन, टू, थ्री और फोर। जीरो एक होल नंबर है, ये non positive non negative number है, बट ये एक होल नंबर है, इसके ऊपर आप डाउट मत कीजिए, जीरो एक होल नंबर है। अब करना क्या है, मीन निकालना है। मीन निकालना है मतलब पहले सारे को प्लस करना है और जितना डाटा है, कितने बार डाटा लिया गया है, one two three four five, five data को डिवाइड करना है उसमें, ठीक है। तो सारे को प्लस करेंगे तो कैसे होगा, ये हो जाएगा ऐसे ही बिना कुछ मेहनत के। आपका टोटल है ten. Okay, one plus two three, three plus three six, six plus four ten. Okay, so it will be ten divide by five. Okay, आप ऐसे भी लिख सकते हो चाहे ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो इसमें थोड़ा इजी रहता है। तो कितना बनेगा, ये बनेगा टू, ठीक है। तो मीन क्या है, फर्स्ट फाइव होल नंबर का, इट इज टू। ओके, ऐसे आपको लिखना है, first five, first five whole number are zero one two three four. The mean of first five whole number is zero plus one plus two plus three plus four divided by five, ठीक है। तो फिर फाइनली लिखना है ten divided by five is equal to two. इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। ओके, सो अब नेक्स्ट में चलते हैं वीडियो में, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, a cricketer scores the following runs in eight innings. Okay, उसने आठ इनिंग्स लिया और स्कोर बनाया 58, 76, 40, 35, 46, 45 एंड 0 और एक 100। तो अभी निकालना है मीन स्कोर क्या है। क्या दिया है यहाँ पे? मीन स्कोर। फॉर्मूला सेम है, सारे को आप प्लस कर दो, ठीक है, सारे को आपको प्लस कर देना है। ओके, इन सारों को प्लस कर देना है। तो प्लस करने से कितना होगा? जैसे ये दिया है 191, इन चारों इन चारों को मिला देने से क्या होता है? 191। ये प्लस करने का आसान तरीका है बिना कैलकुलेटर के। और ये है 75, ये दोनों को मिलाओगे तो 75 है, आराम से दिख रहा है। और ये 76 है, ये 76 है और ये 58 है, ठीक है। तो इन सबको मिलाओगे आपका बनेगा कितना? 400। कितना बनेगा टोटल? 400, राइट। बन रहा है सभी का, देखिएगा आपका 400 ही आएगा, ठीक है। तो 400 डिवाइडेड बाई टोटल कितना ऑब्जर्वेशन है, कितना इनिंग्स उसने खेला है, 8 इनिंग्स खेला है, यहाँ पे लिखा है ना 8 इनिंग्स, तो 8 खेला है। सो, ऐसा लिखना है आपको, total scores by the cricketer in 8 innings is, सबको प्लस करना है, प्लस करते हुए लिखना है 400। So the mean of score is equal to 400 divided by 8 is equal to 50। ANSWER कितना निकलेगा? 50। Okay, so the ANSWER will be 50। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, और लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.